यानाम अभी अपको मेरा नाम शेक इब्राहीम है क्या किया चाहेंगे सर में यह कहना चाहूँगा जैसे मुझे सूचना मिली थी अभी तो कहा के रहने वाले हो इमें घास्पुरा बगत सिंग चो कुप किया मामला है सर मामला यह है कि मैं एक समाज सेवी हूं तो मुझे आया था कि इना ब्लड की जरूरत है पेसेंट को अस्पिटल में एडमिट किया है आपके मोले के जी अनीशा पती अनीशा हस्बेंड अन्व है जिसकी जाँ चीह रही है अब मैने बी पोसित्व जैसे तेसे डोनेट डोनेशं मैंने धूनड कर लाया यहां तो मुझे मना कर दिया डोनर मतलब नहीं यहांपर खुन दिया अब हमनों निकाल लिया खुन को उसके बाद झाटका यह नोर को फोन लगा देड़ घंटे कि आपका जो खुण दिया है वह भी पॉजिटीव तो है बट यह ओ पॉजिटीव है उसके बाद हम यहां पर आया सर फिर मैंने यहां पर देखा तो फिर इन्हों नहीं मुझे बोले कि आप एक काम कीजिए दोबारा और यहां से यहां सर ले आकर इन्होंने परीजनों यहां पर आया थोड़े बहुत फिर उन्होंने ले आकर वहां पर नेदानिक केंद्र में जमा किया छे बहुत साड़े मतलब साड़े पांच एक बहुत जमा करा और और साड़े मतलब साड़े अठ बजह वहां से मिनें कर आया सर तो स्मी ओभ पाजेटिव आता है फिर मैंने प्राइवेट कर वही यहां से प्राइवीट तत्काल खुन ब्लड लेकर जाकर प्राइबेट कर वहीं तो उसमें भी सरो पाज़ेटिवा है मेरे कहने का मतलब यह सार जैसे हम जो लोग है थोड़े बहुत एक्टिव है जो समाज से भी जैसे अपने इस्तर पर करते हैं सत्काल में कभी इसा परिस्तित्यों में कोई भार का वेक्ति ओँगे जोबी मतलब लापरवय हो रही है वह लापरवयी पर रोग लगाया जाए पर देखते हुए जो भी मरी यहां पर उनका सही और संपूर्ण तरीके से कारिय किया जाए बोले तो देखभाल की जाए और जाज की जाए जानते हो कि अधिकतर कभी एसी कभी कंडिशन आ जाए सर तो आप सोच लो कि मरीज मरीज का क्या होगा कि अधिक किसी के बच्चे छोटे होते किसी के बड़े तो यह लापरवही नहीं होना चीए मेरा केने का मतलब यह बड़ी लापर वही है सार मेरे चोट में एक छोटा साधराना आदमीं इतनी बार समझ सकता हूं तो बड़े लेवल पर इससा समझना चीए